दोस्तों आज के इस वीडियो में हम dbt के बारे में जानकारी लेंगे, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नए वीडियो के अपडेट आप तक पहुंच सके। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है एजाज और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि bank Me DBT kya hota hai. लेकिन इससे पहले आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके इतना ज़रूर बताइए कि आप लोगों का बैंक अकाउंट कौन से बैंक में है। तो अब जान लेते हैं कि bank Me DBT kise kehte hai. दोस्तों dbt का पूरा नाम होता है डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर। सरकार के द्वारा दिए जाने वाले लाभ डायरेक्ट उनके बैंक खाते में पहुंच सके, इसके लिए सरकार के द्वारा dbt का कार्यक्रम शुरू किया गया था। dbt का इस्तेमाल सरकार की तरफ से मिलने वाली छात्रवृत्ति, पेंशन और गैस की सब्सिडी को सीधा व्यक्ति के बैंक खाते में भेजने के लिए किया जाता है। dbt के माध्यम से सरकार डायरेक्ट लाभार्थी के खाते में पैसे भेज देती है, क्योंकि आपका आधार कार्ड का नंबर जो होता है वो बैंक खाते के साथ जुड़ा हुआ होता है और इसी को dbt प्रोसेस कहते हैं। dbt activate kaise kare इसके बारे में अगर आपको जानना है तो आप लोगों को बता दूं कि दोस्तों डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर को एक्टिवेट करने के लिए आपको अपने आधार कार्ड को एनपीसीआई के सर्वर के साथ लिंक करना होता है। ये बिल्कुल वैसे ही समान है कि आप बैंक में जाके अपना आधार कार्ड लिंक कर दीजिए। तो ऐसा करने के बाद आपके बैंक अकाउंट में dbt एक्टिवेट हो जाता है। dbt को एक्टिवेट करने के लिए आपको सबसे पहले अपने बैंक के होम ब्रांच पर जाना है। उसके बाद बैंक कर्मचारी से dbt का फॉर्म लेकर उसे ठीक से भर देना है। dbt के फॉर्म को भरने के बाद आपको उसके साथ जो भी अपने डॉक्यूमेंट्स है उसे फॉर्म के साथ लगा के बैंक में वापस जमा करने होते हैं। फॉर्म जमा करने के बाद बैंक में उसका प्रोसेस शुरू हो जाता है और कुछ दिनों के बाद आपके बैंक अकाउंट में dbt एक्टिवेट हो जाता है, क्योंकि आपका आधार कार्ड का रिकॉर्ड एनपीसीआई के सर्वर में पहुंच जाता है। तो अब जानते हैं कि dbt kya hai. तो dbt का मतलब होता है डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर, जिसका इस्तेमाल सरकारी सब्सिडी और सरकारी योजनाओं के लाभ सीधे लाभार्थी के बैंक खाते में भेजने के लिए किया जाता है। और अब जानते हैं कि dbt कैसे काम करता है। तो आप लोगों को बता दूं कि dbt में व्यक्ति का आधार कार्ड उसके बैंक अकाउंट से और एनपीसीआई के सर्वर के साथ लिंक कर दिया जाता है, ताकि सरकार के द्वारा मिलने वाला लाभ सीधे व्यक्ति के बैंक खाते में पहुँचाया जा सके। और अब हम बात करते हैं कि bank Me DBT enable kaise kare. तो dbt enable करने के लिए आपको बैंक जाकर dbt का फॉर्म भरकर उसे सबमिट कर देना होता है। और अब जानते हैं कि dbt ka full form kya hota hai. तो dbt ka full form होता है डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, इसी के साथ वीडियो खत्म करते हैं। लेकिन इससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि अब हमने हमारी वेबसाइट भी लॉन्च कर दी है। तो अगर आप गूगल पे जाओगे, सर्च करोगे azazkaladiya, तो आपके सामने हमारी वेबसाइट आ जाएगी। उसके ऊपर क्लिक करके आप हमारे और भी आर्टिकल पढ़ सकते हो। तो वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप में और भी अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर कीजिएगा। और ऐसे इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जब भी कोई नया वीडियो मैं अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। और इस वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न पूछने के लिए नीचे कमेंट करें। दोस्तों अगर आप लोग चाहते हो कि आपके किसी टॉपिक के ऊपर भी मैं कोई वीडियो बनाऊँ तो वो टॉपिक आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो।